और कटने जैसी समस्याएँ या हीट होने में करें, लेकिन उसकी प्रॉपर मैचिंग ज़रूर करिए। प्रॉपर मैचिंग से आपको क्वालिटी अच्छी मिलेगी और आपकी मशीन वगैरह जो भी है वो बेस्ट तरीके से चलेगी। और नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में आप लोगों का सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आज बताने वाला हूँ, कल मैंने आपको बताया था कि जो दो दो या चार यानी एक दो तीन चार, कल मैंने आपको बताया था कि एक हॉर्न, दो हॉर्न, तीन हॉर्न और चार हॉर्न को किस प्रकार से जोड़ते हैं और किस प्रकार से उसके connection किए जाते हैं। तो मैंने कल ये चार हॉर्न के बारे में आपको कनेक्ट करना बताया था, जो हमारे पहले जो पहला भाग है उसमें डला है। जिन भाइयों ने अभी नहीं देखा है तो आप पहले भाग को सर्च करके और उसको देखें, उसको आपको शुरू से समझ में आ जाएगा। मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जिस प्रकार से मान लो आपको आठ यूनिट आपको कनेक्ट करने हैं तो ये सब इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आएंगी। एक इम्पीडेंस मैच नहीं होगा। मीन इम्पीडेंस मैच का मतलब है, मान लो आपने आठ horn driver आपने कनेक्ट कर दिए तो उसका इम्पीडेंस मान लीजिए पहले कनेक्ट कर दिया तो टू इम्पीडेंस आएगा। तो टू इम्पीडेंस मान लीजिए आपके पास 500 वाट का एम्पलीफायर है ahuja का, उसमें टू ओम है ही नहीं है ऑप्शन, तो है नहीं तो कहाँ कनेक्ट करेंगे, तो उसमें क्या आपको एडजस्ट करना है वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो पे पूरा बने रहिए, क्योंकि जो मैचिंग है मैचिंग आपको अच्छे से आने चाहिए, तभी आपको बेस्ट क्वालिटी आपको मिल पाएगी। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, स्किप कहीं भी नहीं करना है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको छोटी छोटी सभी चीज़ें मैं बताता हूँ। तो मैं इसमें आपको पहला connection और थोड़ा जो यहाँ पे ज़रूरत पड़ रही है हमको सीरीज की, तो सीरीज connection के बारे में बताएंगे कि इस टाइप का जब इम्पीडेंस मैच नहीं हो तो हम कहाँ कहाँ कैसे सीरीज भी करना पड़ता है, तो वो भी हम करेंगे। तो चलते हैं वीडियो पे और उसको देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपने चार हॉर्न कनेक्ट किए थे, तो इसका तो आपने चार को कनेक्ट करना आपने पहली वीडियो में देख लिया। हम आपको बताते हैं कि पाँच को कैसे कनेक्ट करते हैं। तो पाँच को जैसे आपको कनेक्ट करना है तो आपने सोलह ओम का एक driver लगाया हुआ है और सोलह ओम का कितने driver लगाया आपने, पाँच। तो पाँच से इसको काट देंगे, पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूना दस, यानी थ्री पॉइंट टू आ जाएगा। तो थ्री पॉइंट टू आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि इसको हम फोर ओम पे कनेक्ट कर सकते हैं। प्रॉपर ओम मैचिंग नहीं हो रही है फिर भी हम इसको थ्री पॉइंट टू पे कनेक्ट कर, लेकिन हमको हॉर्न ऐसे लगाना चाहिए ताकि प्रॉपर ओम मैचिंग हमारी हो जाए। तो आप देख लेते हैं इसमें, जैसे मान लो आपने छः लगाया है, तो यदि आप छः लगाते हैं हॉर्न तो ये आप इसके लिए हो गया, पाँच के लिए। यदि आप छः लगाते हैं तो सोलह ओम का एक driver है, आपने छः लगाया है तो टू पॉइंट सिक्स लगभग इसका आंसर आ जाएगा। यानी इसको हम डिवाइड करेंगे तो टू पॉइंट सिक्स लगभग इसका आंसर आ जाएगा। यानी टू पॉइंट सिक्स पे इसको आपको लगाना है, यानी टू पॉइंट सिक्स जो इसका इम्पीडेंस निकला है टू पॉइंट सिक्स, तो टू पॉइंट सिक्स यानी इसको हम टू पे या फोर पे भी इसको लगा सकते हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आपको प्रॉपर मैचिंग हो करने वाली आपको यूनिट लगाना चाहिए ताकि आपकी प्रॉपर मैचिंग अच्छे से हो जाए। इसके बाद हम देखते हैं, जैसे मान लो आपको सात यूनिट कनेक्ट करनी है तो सोलह ओम का एक यूनिट है और सात यूनिट आपको करनी है तो टू पॉइंट कुछ इसका भी आ जाएगा।
ठीक है, तो 2.2 के लगभग आ जाएगा। तो इसको भी हम 2 ओम पे कनेक्ट कर सकते हैं पैरेलल में। और इसके बाद आपको 8 यूनिट कनेक्ट करनी है, तो 8 यूनिट को जो आप कनेक्ट करेंगे तो इसमें आठ दूना सोलह, तो ये टू टोटल आपका इम्पीडेंस आ जाएगा पैरेलल में 2 ओम। तो 2 ओम पे इसको कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास 2 ओम वाला कोई एम्पलीफायर नहीं है जिस पर 2 ओम ऑप्शन है, तब कहाँ कनेक्ट करेंगे? तो इसके लिए आपको 1000 वाट का ahuja में 1000 वाट का एम्पलीफायर चाहिए, तब आपका 1000 वाट पे इसको ऐसे पैरेलल में करके चला पाएंगे। लेकिन आपके पास ahuja का 1000 वाट का एम्पलीफायर है ही नहीं है, क्योंकि इसका इम्पीडेंस हमको 2 चाहिए, तो 2 नहीं मिल रहा है। तो ये, ये इसके लिए आप स्टेंजा में आपको ये ऑप्शन मिल जाता है 500 वाट एम्पलीफायर में, तो वहाँ पे आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और यदि आप चाहें कि इसको ahuja में हमको कनेक्ट करना है, तो ahuja में 2 ओम ऑप्शन आपको 500 वाट में नहीं मिलेगा। तो ये आपको ahuja में कनेक्ट करने के योग्य बनाना है, तो इसके लिए आपको एक बदलाव करना पड़ेगा। वो क्या चेंज करना है आपको, यदि आपको ahuja लगाना है, स्टेंजा आपके पास नहीं है, यदि स्टेंजा है तो स्टेंजा में आप 2 ओम पे लगा के बहुत अच्छी तरीके से इसको चला सकते हैं। तो इसके बाद यदि आपके पास ahuja है तो ahuja में क्या करेंगे, ahuja में 4 ओम और 8 ओम होता है, इसमें 2 ओम नहीं है 500 वाट में। तो मान लीजिए आपके पास 500 ahuja का है, तब क्या करेंगे, तो हम 4 को पैरेलल कर देंगे। 4 को पैरेलल करेंगे तो आपको पता है 4 का पैरेलल इम्पीडेंस कितना होता है, पहले आप देख लीजिए। तो ये इसका निकल आएगा 4 ओम, कितना आ जाएगा, 4 ओम इसका इम्पीडेंस निकल आएगा। और इन 4 का पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, इन 4 का भी इम्पीडेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये भी हमारा 4 ओम हो जाएगा। क्या मतलब, इसको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, यानी प्लस में प्लस माइनस में माइनस इकट्ठा कर दिया और 2 वायर इससे बाहर निकाल लिए। इसको प्लस में प्लस माइनस माइनस 4 को इकट्ठा कर दिया और 2 वायर इससे बाहर निकाल लिए। ठीक है, तो आपने इसको अलग रखा और इसको अलग रखा, इससे 2 वायर निकल रहे हैं और इससे भी 2 वायर निकल रहे हैं पहला कनेक्ट करके। इसके बाद तो इसका इम्पीडेंस आया 4 ओम और इसका इम्पीडेंस भी आ रहा है 4 ओम, वो भी पैरेलल में। अब हमें क्या करना है, इनको फिर हम सीरीज कर देंगे। इनको अब हम सीरीज करेंगे, पहले पैरेलल कनेक्ट किया और फिर यहाँ से जो 2 वायर आपके निकलेंगे, जैसे मान लीजिए आपके 2 वायर यहाँ से निकालेंगे निकालेंगे आप 2 वायर इससे इस इस 4 में से 2 वायर बाहर आएंगे, इस 4 में से भी पैरेलल कनेक्ट होकर 2 वायर बाहर आएंगे। अब क्या करेंगे हम कि इसका मान लीजिए कि ये माइनस है और ये प्लस है और ये इसका माइनस है और ये प्लस है, तो अब क्या करेंगे, जो वायर ये बाहर आ रहे हैं उसको हम प्लस माइनस को इकट्ठा कर देंगे। इस वाले पेयर में से प्लस को, इस वाले पेयर में से माइनस को इकट्ठा कर देंगे, तो ये सीरीज connection हो गया। और सीरीज में ये माइनस है ये प्लस है, तो माइनस को लगा देंगे कॉमन पे और सीरीज इसको लगा देंगे 8 ओम पे, क्योंकि हमारा जो इम्पीडेंस इसका 4 आ रहा था, इसका इम्पीडेंस पैरेलल में 4 आ रहा था, दोनों को सीरीज करेंगे तो इम्पीडेंस कितना हो जाएगा, 8 ओम हो जाएगा। तो इसको 500 वाट एम्पलीफायर पे लगा के अब आराम से चला सकते हैं। तो इसकी प्रॉपर जो ohm maching है वो हो जाती है। तो इस टाइप से हम इसको करके और चला सकते हैं। जब तक हमारी प्रॉपर मैचिंग हो नहीं होती है तो हमको प्रॉपर मैचिंग ही करनी चाहिए। थोड़ा बहुत उन्नीस बीस चलता है, जैसे 2.6 आ गया तो 2 पे लगा सकते हैं। जिस प्रकार से आपका फोर पॉइंट सिक्स आ गया, फोर पॉइंट टू आ गया, तो आप फोर पे लगा सकते हैं, या मान लीजिए सिक्स पॉइंट सिक्स आ रहा है तो उसको एट पे लगा सकते हैं, लेकिन प्रॉपर ओम मैचिंग हो उस प्रकार से आप horn driver लगाएं ताकि आपकी प्रॉपर ओम मैचिंग हो जाए, यानी जो हमारा क्लियर ओम निकले वैसे ही उतने ही हमको horn driver लगाने चाहिए ताकि हमारा इम्पीडेंस मैचिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आए, प्रॉपर अच्छे से मैचिंग हो जाए तो आपको क्वालिटी अच्छी मिलेगी। और पर जब नहीं हो पाती है तो आप, हमने आपको बता दिया कि आप इस प्रकार से चला सकते हैं, लेकिन आपको क्वालिटी में थोड़ा फ़र्क दिखेगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा, तो आपको थोड़ा दिखेगा, तो आप चला सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यदि आप प्रॉपर मैचिंग करके आप चलाएंगे, प्रॉपर मैचिंग का मतलब होता है जिस प्रकार से आपने दो horn driver इकट्ठे किए, यानी दो horn driver आपको चलाना है तो दो horn driver जैसे आप चलाएंगे और इसको दोनों को पैरेलल कनेक्ट करेंगे तो इसका इम्पीडेंस पैरेलल में हो जाएगा एट ओम, सोलह का होता है सोलह तो एट ओम हो जाएगा, तो एट ओम पे आपको फिक्स मिल जाता है। आपने चार horn driver चलाए तो चार को पैरेलल कनेक्ट कर दिया तो इसका इम्पीडेंस आपका फोर ओम निकल आया था, यानी कोई पॉइंट में नहीं आ रहा है, तो इसलिए ये भी बिल्कुल सेफ मोड है, बहुत शानदार चलेगा, बहुत अच्छी क्वालिटी मिलेगी, कहीं से भी आपको दबने और कटने जैसी समस्याएं या हीट होने वाली समस्याएं इसमें आपको नहीं मिलेंगी। और थोड़ा बहुत अगर कभी करना पड़ता है, अगर मान लीजिए तो पॉइंट में अगर कोई सही प्रॉपर मैचिंग नहीं हो रही तो आप हॉर्न बढ़ा दीजिए, उसे आप प्रॉपर मैचिंग कर लीजिए, चाहे सीरीज में करें और चाहे आप पैरेलल में करें, लेकिन उसकी प्रॉपर मैचिंग ज़रूर करिए। प्रॉपर मैचिंग से आपको क्वालिटी अच्छी मिलेगी और आपकी मशीन वगैरह जो भी है वो बेस्ट तरीके से चलेगी और शानदार तरीके से चलेगी। तो इस वीडियो, आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिन भाइयों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं अभी आपने आठ जो हॉर्न है उसका कनेक्ट connection बताया है, इसके बाद मैं अगली वीडियो में आपको बारह हॉर्न का बताऊंगा, इसके बाद मैं सोलह हॉर्न का बताऊंगा। इसी प्रकार से चार चार हॉर्न बढ़ाते हुए मैं आपको सारी वीडियो के माध्यम से आपको ब्लॉग क्लियरली और बताऊंगा। इसके बाद में बहुत सारे आपको सौ दो सौ यूनिट भी लगाने हैं तो वो सारे उसका प्रोसेस में मैं आपको समझाऊंगा किस तरह से ये चलाए जाते हैं और किस तरह से ये चलते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।